कहीं अगर कोई किसान गरीब किसान आत्महत्या करता है तो बड़ी तकलीफ होती है आज अगर आज़ादी के सतर साल के बाद भी हमारे देश में किसानों को खुदकुशी करनी पड़ रही है तो यह शरम की बाद है लेकिन दुख की बात जादा यह है कि तकलीफ मेर को होती है तकलीफ आपको होती है इन नेताओं को तकलीफ नहीं होती इन पार्टियों को तकलीफ नहीं होती जितने मर्जी किसान मर जाएं जितने मर्जी किसान खुदकुशी कर लें एक साल से मुझे लगता है दुनिया का सबसे बड़ा धरना चल रहा है अभी सिंगू बाडर और टिक्नी बाडर के दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा धरना चल रहा है एक साल से ग्यारा महीने से उपर हो गए ग्यारा महीने से उपर वहां पे बैठे हैं छेसो से ज्यादा किसान अपनी शहादत दे चुके हैं लेकिन इन पार्टियों और इन नेताओं के इनको कोई फर्क नहीं पड़ता आज इस मन्च से मैं एक बड़ा बयान दे के जा रहा हूँ हो सकता है आपको ये लगे केजरीवाल बड़ी बात कर रहा है ऐसे नहीं हो सकता लेकिन केजरीवाल जो कहता है वो करता है मैं बड़ा सोच समझ के बोलता हूँ मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ आम आदमी पार्टी के तरफ से आपको ये विश्वास दिलाता हूँ फर्वरी के महीने में चुनावे मार्च के महीने में नतीजे आ जाएंगे एक अप्रेल के बाद से पंजाब के अंदर किसी किसान को खुदकुश ही नहीं करने देंगे हमारी जिम्मेदारी है उसके लिए जो करना पड़ेगा हम करेंगे लेकिन बहुत हो गया सत्तर साल हो गए सत्तर साल के अंदर अगर हम यह इसका मितले हम इनकी नियत खराब थी ऐसा नहीं कि यह हो नहीं सकता इनकी नियत खराब थी पहले कहते थे स्कूल ठीक नहीं हो सकते सरकारी स्कूल दिल्ली में करके दिखा दिया पहले कहते थे सरकारी अस्पतार ठीक नहीं हो सकते थे दिल्ली में करके दिखा दिया है मैंने दिल्ली में जब पहला चुनाव लड़ा मैंने का मैं बिजली फ्री कर दूंगा मेरा मजाक उड़ाते थे यह सारे पाटी वाले दिल्ली में करके दिखाई की नहीं दिखाई आज मैं आपको वादा करके जा रहा हूं एक अप्रेल के बाद से पंजाब के अंदर कोई किसान खुदकुशी नहीं करेगा किसी किसान को हम खुदकुशी नहीं करेगा तो आज दो चीजें एलान कर रहा हूं एक तो ये एक अप जानी करने देंगे और दूसरा जितना आपकी लागत आती है अगर कभी भी भविश्य के अंदर फसल बरबाद होती है आम आत्मी पार्टी की सरकार बनने के बाद अगर कभी भी फसल बरबाद होती है जो लागत है उस लागत के हिसाब से आपको उचित मुआफजा दिया जा क्रिपया हाज जोड़ के अपील है अब कोई गलत कदम मत उठा लेना 30 अपरेल तक आपके अकाउंट के अंदर हम मुआपजा आपके अकाउंट के अंदर डलवा लें